इंडिया के पास फिलहाल अपने मिलिटरी एरक्राफ्ट्स और हेलिकॉप्टर्स में यूज होने वाले इंजन्स की अपनी खुद की टेकनोलोजी नहीं है मतलब इंडिजन्सली डिजाइंड एंड डेवलप्ट इंजन्स बट ऐसा भी नहीं है कि इंडिया ने इनको डेवलप करने की कोशिश नहीं की देखा जाए तो DRDO की लैब गैस टर्बाइन रिसर्च एस्टेबलिश्मेंट ने जेट इंजन की डेवलप्मेंट पर करीब 25 साल तक अपने एफट्स डाले हैं और 1989 में तेजस के लिए टर्बो फैन इंजन की डेवलप्मेंट पर काम स्टार्ट हुआ था जिसको कावेरी प्रोजेक्ट के नाम से भी जाना जाता है और 1990 में कावेरी इंजन के एक प्रोटोटाइप को डेवलप किया गया उसको पहली बार रन किया गया देन इसके बाद रश्यन टेस्ट फेसलिटी में इसके हाई अल्टिटूड टेस्ट हुए जो के उस ताइम सक्सेस्फुल नहीं हो पाए थे देन अगेन इसके टेस्ट कंड़क्ट करवाए गए बट उनकी परफॉर्मेंस भी इतनी सैटिस्फेक्टरी नहीं थी और जो एरक्राफ्ट को पार चाहिए थी वो नहीं मिल पाई इसके बाद 2015 में DRDO ने इस कावेरी प्रोजेक्ट को क्लोज करने का डिसीजन लिया पूरी तरह से नहीं क्यूंकि जो फोकस था वो अब तेज़स से शिफ्ट होकर Unmanned Combat Aerial Vehicle घातक पर शिफ्ट हो गया था और घातक में कावेरी इंजिन के एक ड्राइव एरियंट को फ्यूचर में यूज करने का डिसीजन लिया गया और अभी करेंटली Unmanned Combat Aerial Vehicle घातक एट ड्राइव एरियंट आफ कावेरी ये दोनों अभी टेस्टिंग फेस में है और इंडियन मिलिटरी के पास जो फाइटर जैट्स हैं या फिर हेलिकॉप्टर हैं उनमें यूज होने वाले इंजिन को या तो फॉरण और इंजिनल एकिप्ट्मेंड मैनुफेक्ट्रा प्रवाइड करता है या फिर इन इंजिन को इंडिया में अंडर लाइसेंस प्रड इंडिया में हुई है अंडर लाइसेंस बाइचेयल बट इनमें यूज होने वाले इंजिन्स इनकी रिस्पेक्टिव कंट्री से हैं उन इंजिन्स की मैनिफेक्ट्रिंग इनकी रिस्पेक्टिव कंट्री में हैं लाइक इन दा केस ऑफ मिग्स एंड सुखोई इनमें रश फ्लाई अवे कंडिशन में ही इंपोर्ट किया था और इसके लावा इंडिया का तेजस जिसकी डिजाइनिंग, डिवलप्मेंट और मैनुफेक्चरिंग लोकल है बट उनमें भी अमेरिकन इंजन्स का यूज किया गया है और आने वाले वेरियंट्स में भी तेजस के आने व क्टेक्शन के अंडर और यूज गूए कडिया केरी वह साफ्रानलिक्रा अशक्रानलन के वे फिस साफरानलकर्ड़ के उसचे अपनी्यों और अभी कर्यंट्री वेरिक। साफरान के सर्विस में है जिसमें से सबसे बड़ा यूजर इंडिया है और अभी तक करीब इंडिया में 1500 प्लस इंजन्स की प्रडक्शन हो चुकी है अन्रा जॉयन्ट पार्टर्शिफ ऑफ HAL एंड साफरान हेलिकॉप्व्टर इंजन्स साफरान हेलिकॉप्टर इंजन्स और H.E.L. की पार्टर्शिप आज से करीब 60 साल पहले स्टार्ट हुई थी विद दा इंडुक्शन ओफ अट्यूस्ट टर्बो शाफ्ट इंजन्स फॉर दा इंडियन मिलिटरी जेतक हेलिकॉप्टर्स और उस ताइम साफरान हेलिकॉप्टर इंजन्स दैट वाज ओरिजिनली टर्बो मेका और बाद में फिर टर्बो मेका का साफरान ग्रूप में मर्जर हुआ और 1965 में इंडियन मिलिटरी में चेतक हेलिकॉप्टर की इंडुक्शन स्टार्ट हुई चेतक भी एक फ्रेंच ओरिजिन हेलिकॉप्टर है जो के फ्रांस के ऐलुएट 3 हेलिकॉप्टर का ही एक इंडियन वर्जिन है और इसके बाद फिर ओवर दा पिरिएड ओफ टाइम हेल ने चेतक हेलिकॉप्टर और अट्यूस्ट इंजिन इन दोनों को अंडर लाइसेंस इंडिया में प्रडूस किया और करीब आज तक करीब 350 प्लस चेतक हेलिकॉप्टर को HAL प्रडूस कर चुका है जिन में टर्बो मेका अट्यूस्ट इंजिन का यूस किया गया है इसके बाद फिर 1970 में चीता हेलिकॉप्टर की इंडिक्शन स्टार्ट हुई सेम फ्रेंच एरिजन हेलिकॉप्टर है और सेम अट्यूस्ट इंजिन का यूस किया गया टर्बो मेका अट्यूस्ट इंजिन और ओवर दा पिरिड ऑफ ताइम चेतक की तरह चीता हेलिकॉप्टर को भी HAL ने अंडर लाइसेंस इंडिया में प्रडूस किया और इसके बाद फिर around 270 उनिट आज तक चीता की पड्यूस हो चुकी है that is both for India and abroad fitted with टर्बो मेक का अट्यूस्ट इंजिन then चीतल हेलिकॉप्टर में भी साफरान इंजिन का यूस किया गया है चीतल हेलिकॉप्टर चीता का ही एक री इंजिन वर्जिन है जिसमें इंजिन के साथ साथ कुछ और मॉडिफिकेशन की गई है और बट अट्यूस्ट इंजिन की जगा इसमें साफरान का more powerful TM-3333 इंजिन का यूस किया गया है और पिछले 50 सालों में ये दोनों चीता और चेतक हेलिकॉप्टर्स इंडियन आमी और एर फोर्स के में लाइट यूटिलिटी हेलिकॉप्टर्स रहे हैं especially for the high altitude operations बट आज currently ये हेलिकॉप्टर्स अपने अपनी लाइफ के final face में है और कुछी सालों में आने वाले सालों में इनकी replacement का process start हो जाएगा with the light utility हेलिकॉप्टर्स इसके लावा साफरान और H.E.L. आडिरेन शक्ती engines को भी jointly produce कर रहे हैं और जिनका use धुरूव, रुद्र और प्रचंट हेलिकॉप्टर्स में किया गया है और ये तीनों twin engine helicopters हैं और करीब 500 प्लस शक्ती engines को अभी तक produce किया जा चुका है और single engine light utility helicopters में भी आडिरेन engine के एक upgraded variant का ही use किया गया है और in light utility helicopters की induction probably इस साल से start हो सकती है इसी partnership को continue करते हुए जुलाई 2023 में H.E.L. और साफरान helicopter engines के बीच एक important agreement sign हुआ था जिसमें इंडिया के future helicopters के लिए advanced engines को develop किया जाएगा दरसल 13-16 ton के multi-role helicopters को develop करने का plan है to replace the Mi-17 helicopters और इस agreement में future Indian multi-role helicopters के लिए engines की designing से लेकर इनकी development, certification, production and sale and support जैसी सारी चीज़े included है और पिछले कुछ सालों में भी पिछले कुछ 4-5 सालों में कुछ helicopters को induct किया गया था like American Apaches, Chinooks, Romeo Seahawks बट इनको directly import किया गया था so इनके engines की manufacturing भी इनकी respective countries में ही है और अभी recently Safran ने इंडिया को एक और offer दिया है that is the most important one Safran ने इंडिया के 5th generation fighter jet के engine की designing and development के लिए 100% transfer of technology की provision को offer किया है और aircraft engines को Safran Group की subsidiary Safran Aircraft Engines द्वारा produce किया जाता है so this is a picture of the partnership between HAL and Safran to produce the engines in India but the thing is के joint partnerships के साथ indigenous manufacturing की वज़े से self-sufficiency तो create हो सकती है but not self-reliance क्योंकि self-reliant India तब होगा जब हर system को हर system की designing and development fully indigenous होगी क्योंकि foreign collaborations में कोई भी respective country अपनी technology को fully share नहीं करती खास करके critical और sensitive technologies like engines और Safran का ये 100% TOT का recent offer अभी future में ही पता चलेगा कि ये कैसे work करता है झाल पर पने हम तजये जढ़ा है झाल तब हो तो हम अदूर था ये करता है क्योंकि बादीक में हुआए ये ज़कर, हैंगी आपका गदूर में हमका जफका जपका ये में जज बन जब हादादीग